दोस्तों फाइनली एनएमडीसी की तरफ से ऑफिशियली क्वार्टर टू रिजल्ट सामने आ चुके हैं और साथ ही साथ में एनएमडीसी ने ऑफिशियली अपना stock bonus भी अनाउंस कर दिया है। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एनएमडीसी और Tata Steel के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे Bonus, split और Dividend अनाउंस करा है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है AK capital services limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है हमें लगभग एक परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, one thousand one hundred and eighty four rupees पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो ए के कैपिटल सर्विसेज ने जो है Dividend अनाउंस कर दिया है ट्वेल्व रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे बारह रुपए का Dividend दिया जाएगा और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटियथ ऑफ नवंबर यानी कि बीस नवंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एशियन पेंट्स लिमिटेड। अभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एशियन पेंट्स का जो शेयर है आठ परसेंट की बड़ी गिरावट करता देखने को मिला, two thousand five hundred and forty seven rupees पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो एशियन पेंट्स ने जो है Dividend अनाउंस कर दिया है फोर पॉइंट टू फाइव रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे चार रुपये पच्चीस पैसे का Dividend दिया जाएगा और इसको देने की भी ex date record date same day की रखी गई है यानी कि नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Mawana sugars limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है हमें तीन परसेंट से ज़्यादा गिरावट करता देखने को मिला और वन हंड्रेड एंड टू रुपीज़ पे क्लोज हुआ। इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करने से पहले एक बड़ी और पॉजिटिव अपडेट आप लोगों के साथ में शेयर कर लेता हूं। अगर आप लोग चाहें तो मेरा हंड्रेड परसेंट फ्री वाला टेलीग्राम चैनल ज़रूर से ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे कैश के ऊपर में स्टॉक्स पे बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करता हूँ, शॉर्ट टर्म के लिए स्कैल्पिंग सेटअप और वहीं मिड टर्म के लिए स्विंग ट्रेडिंग सेटअप प्रोवाइड करता हूँ। देखिए ये आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, इसकी गारंटी मैं खुद लेने को तैयार हूं। तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक एक बारी चेकआउट ज़रूर से करिएगा। बाकी मवाना शुगर्स के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने जो है Dividend अनाउंस कर दिया है थ्री रुपीज़ का। आपको आपके हर एक शेयर पे तीन रुपये का Dividend दिया जाएगा और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर यानी कि तेईस नवंबर की रखी गई है। एक्चुअल में अगर आप देखेंगे Dividend वैल्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, करंट प्राइस के साथ में कंपेयर करिए एक सौ दो रुपये का शेयर है और हर एक शेयर पे तीन रुपये का Dividend दिया जा रहा है। एक्चुअल में dividend value is very amazing. अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Mazagon dock ship builders limited. अभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे कंपनी का जो शेयर है हमें डेढ़ परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला, फोर थाउजेंड नाइंटी नाइन रुपीस पे क्लोज हुआ।
इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो मैजागांव डॉक शिप बिल्डर्स ने जो है Dividend और स्प्लिट दो चीज़ें अनाउंस करी थी, जिसमें से Dividend को देने की ex date record date already निकल चुकी है जो कि थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर की थी। अब बचा है कंपनी का stock split जो कि अनाउंस करा था वन इस टू टू के रेशियो से। वन इस टू टू के स्प्लिट का मतलब ये है, अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे डबल हो जाएंगे। अभी तक कंपनी ने स्प्लिट को देने की ex date record date announce नहीं करी है, तो आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जैसी ex date record date announce होगी मैं आपको इंटीमेट करूंगा और काफ़ी हाई चांसेस हैं दिसंबर थर्टी फर्स्ट से पहले पहले ex date record date company announce कर देगी। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एनएमडीसी लिमिटेड। एनएमडीसी का जो शेयर है आ, लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगभग एक परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला, 233 रुपीस पे क्लोज हुआ। एनएमडीसी के फाइनली क्वार्टर टू रिजल्ट्स और Bonus अनाउंसमेंट साथ में आ चुका है। सबसे पहले क्वार्टर टू रिजल्ट्स की बात करते हैं। मेन मेन चीज़ों को कवर करूंगा, ज़्यादा डिटेल में जाके सब कुछ कवर नहीं करूंगा, सिर्फ वो इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपके और मेरे काम की हैं। सबसे पहले अगर कंपनी के नेट प्रॉफिट की हम बात करें तो अभी क्वार्टर टू के अंदर कंपनी ने जो नेट प्रॉफिट रिपोर्ट कराए वो है 1195 करोड़ रुपीस का, जिसको कि अगर आप लास्ट ईयर के क्वार्टर टू से कंपेयर करते हैं तो पिछले साल क्वार्टर टू में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था 1024 करोड़ का था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है 17% बढ़ता नजर आया है, जो कि एक्चुअल में एक अच्छी ग्रोथ है कंपनी के नेट प्रॉफिट पे ईयर ऑन ईयर बेसिस में। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के रेवेन्यू की तो आप देख सकते हैं कंपनी का जो रेवेन्यू रहा है वो इस बारी क्वार्टर टू के अंदर में 4,918 करोड़ का है, जिसको कि अगर आप लास्ट ईयर के क्वार्टर टू से कंपेयर करते हैं तो पिछली बारी क्वार्टर टू में कंपनी का जो रेवेन्यू था 4,013 करोड़ रुपीस का था। तो रेवेन्यू के अंदर में भी हमें काफ़ी अच्छा ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला है, 22% से ज़्यादा कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज हो चुका है। एक्चुअल में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर हम बात करें कंपनी के क्वार्टर टू रिजल्ट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, नेट प्रॉफिट और रेवेन्यू दोनों में ही हमें काफ़ी अच्छा ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर हम एनएमडीसी के ऑफिशियल Bonus अनाउंसमेंट की बात करें तो देखिए कंपनी ने बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी थी, मेन फोकस सबका Bonus को लेकर के था। Bonus कंपनी ने अनाउंस कराए टू इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब काफ़ी सिंपल है, अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको दो शेयर्स का Bonus मिलेगा, आपका एक शेयर तीन शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में एनएमडीसी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपको आपके हर एक शेयर पे दो नए शेयर्स एज अ Bonus मिल जाएंगे। एक्चुअल में Bonus अनाउंसमेंट भी काफ़ी अच्छा है, तो Bonus भी अच्छा अनाउंस हुआ है, क्वार्टरली रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे हैं। बस Bonus को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है, वो जैसी अनाउंसमेंट आएगा मैं आपको इंटीमेट कर दूंगा। उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़रूर से अब एनएमडीसी के शेयर को आपकी नज़रों के अंदर में बना के रखिए, क्योंकि Bonus अच्छा आ चुका है, क्वार्टर टू रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे आ चुके हैं।
अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। कंपनी का नाम है Tata Steel limited. Tata Steel का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे हमें लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला, वन हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव रुपीस पे क्लोज हुआ। Tata Steel की तरफ से काफी बड़ी और एक इंपॉर्टेंट अपडेट सामने आ रही है। बेसिकली यहाँ पे बोफा सिक्योरिटीज करके एक ब्रोकरेज फर्म है और बोफा सिक्योरिटीज ने जो है Tata Steel के शेयर पे पहले बुलिशनेस दिखाई थी, बाइंग रिकमेंडेशन देते हुए 180 रुपीस का टारगेट प्राइस सेट करा था। अब इसी टारगेट को बोफा सिक्योरिटीज ने डिग्रेड कराए, डाउनग्रेड कराए और 170 रुपीस पे शिफ्ट कर दिया है। मतलब अभी भी बोफा सिक्योरिटीज है तो बुलिश, लेकिन टारगेट प्राइस यहाँ पे रिड्यूस कर दिया गया है because Tata Steel के शेयर पे इतना ज़्यादा कुछ मोमेंटम हमें अभी देखने को नहीं मिल रहा है। लगभग एक सौ पैंतालीस रुपये से लेके एक सौ सत्तर रुपये तक की एक जो रैली है बोफा सिक्योरिटीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है Tata Steel के शेयर के ऊपर में। अगर Tata Steel की एज अ कंपनी हम बात करें, सभी को पता है फंडामेंटली फाइनेंशियली कंपनी काफ़ी स्ट्रांग है और कितनी बारी मैं पॉइंट आउट भी कर चुका हूं, कंपनी में एक मेन इशू है लास्ट तीन कॉन्सिक्यूटिव फाइनेंशियल ईयर्स से कंपनी का जो रेवेन्यू है वो ऑलमोस्ट एक कंसोलिडेशन फेज में आ चुका है, यानी कि लास्ट तीन सालों से कंपनी का जो रेवेन्यू है वो बिल्कुल भी इंक्रीज होता देखने को नहीं मिला है। अब जब रेवेन्यू ही इंक्रीज नहीं होगा तो एक्चुअल वैल्यूएशन कंपनी को कैसे मिलेगी? और यही एक बड़ा प्रॉब्लम है Tata Steel के साथ कि कंपनी की जो सेल्स है वो इंक्रीज नहीं हो पा रही है। लेकिन अभी अगर आप देखेंगे यूएसए के अंदर यहाँ पे इलेक्शंस में डोनाल्ड ट्रंप जीते हैं एंड कहीं ना कहीं वो स्टील मैन्युफैक्चरिंग या स्टील प्रोडक्शन इंडस्ट्री को लेके काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है एंड जो भी इंपोर्ट ड्यूटीज़ हैं उनको यहाँ पे वो कम करेंगे। तो कहीं ना कहीं जो भी Tata Steel या बाकी इंडिया के बड़े स्टील प्रोड्यूसर्स हैं इनकी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो हमें बढ़ते नज़र आ सकते हैं और एक्चुअल में डिमांड और ज़्यादा इंक्रीज़ हो सकती है। तो कहीं ना कहीं अब एक्सपेक्टेशन तो यही है कि Tata Steel आने वाले छः आठ महीनों के अंदर में थोड़ा बहुत रेवेन्यू इंक्रीज करता देखने को मिले और उस चलते फिर कंपनी का शेयर भी एक अच्छे मोमेंटम में हमें आता देखने को मिले। रही बात एक सौ सत्तर रुपये के टारगेट की, टारगेट बेशक छोटा हो गया है लेकिन शॉर्ट टर्म में बिल्कुल भी अचीव नहीं होगा, इसके चांसेस एकदम ना के बराबर हैं। एटलीस्ट आपको कंपनी के शेयर को मल्टीपल मंथ्स तक होल्ड करना पड़ेगा, तब जाके एक सौ सत्तर रुपये का टारगेट भी आपको देखने को मिलेगा। तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स तो पहले ही Tata Steel से दूर रहेंगे, सिर्फ मिड टर्म से लेकर long term investors Tata Steel में अपनी एंट्री बना सकते हैं, जो लोग पेशेंटली कंपनी के शेयर को होल्ड कर सकते हैं। ऑल ओवर कंपनी और शेयर दोनों ही काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जस्ट एक छोटी सी प्रॉब्लम है शॉर्ट टर्म में यहाँ पे आपको कोई मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगा और एक्चुअल में कंपनी का रेवेन्यू भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है। बट मिड टर्म से लेकर लॉन्ग टर्म में एक्चुअल में ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी हाई है, तो उसकी चिंता करने की आपको ज़रूरत नहीं है। वैसे भी आ, इंडिया की one of the largest company है, टाटा ग्रुप की कंपनी है, तो रिस्क एज सच आपकी कैपिटल पे ऑलमोस्ट ना के बराबर हो जाता है। तो अब अगर आप लोग चाहें Tata Steel के शेयर पे भी आपकी नज़र बना के रख सकते हैं एंड एक्चुअल में कंपनी के शेयर को जो है आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करिएगा। बाकी Tata Steel हो गया या इससे पहले कवर किया एनएमडीसी हो गया, इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा।
बाकी अब इस वीडियो के अंदर इतना ही रखेंगे। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, स्पेसिफिकली जिन्होंने यहाँ पे Bonus, split और Dividend अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए अब मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.